Welcome to The Exam Toppers. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट या सूचना प्रौद्योगिकी एक्ट 2000 के सेक्शन 69 ए के बारे में। हाल ही में भारत सरकार ने आईटी अधिनियम की इस धारा का हवाला देते हुए 59 चीनी ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया था, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। अब बात आती है यहाँ पर राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर, तो राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर भी विपक्ष विवाद करेगा, इसकी उम्मीद कतई नहीं की जा सकती है। राष्ट्रीय सुरक्षा सबके लिए अहम मुद्दा है। डाटा पर निगरानी के लिए सरकार के 10 एजेंसियों को अधिकार देने के बाद से कांग्रेस समेत तमाम विपक्ष जिस प्रकार से सरकार पर हमलावर हुए हैं वह चिंतनीय है। अंध विरोध की धुन में कांग्रेस ने तो यह भी नहीं देखा कि राष्ट्रीय स्तर पर डेटा की निगरानी का फैसला 2009 में कांग्रेस की यूपीए सरकार का ही था। अब हम चर्चा करते हैं सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के बारे में। इसके साथ ही हम धारा 69 ए के क्या प्रावधान है, इन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। तो सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 भारत की संसद द्वारा 9 जून 2000 को पारित किया गया था। यहाँ पर लागू बाय मिस्टेक हो गया है, पारित किया गया था, लेकिन यह 17 अक्टूबर 2000 से पूरे भारत में लागू हो गया है। इस बिल को उस समय की सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री, तत्कालीन जो उस समय के मंत्री थे, प्रमोद महाजन के द्वारा संसद में पेश किया गया था। वर्ष 1996 में संयुक्त राष्ट्र आयोग ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कानून को विभिन्न देशों में कानून में एक रूपता लाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स या ई कॉमर्स का मॉडल कानून को अपनाया था। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने यह सिफारिश भी की थी कि सभी देशों को अपने स्वयं के कानून में बदलाव करने से पहले इस मॉडल कानून पर विचार करना चाहिए। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 को पारित करने के बाद साइबर कानून को सक्षम बनाने वाला भारत 12वां देश बन गया। कौन सा देश बना था भारत? 12वें नंबर का। जबकि पहला मसौदा वाणिज्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा ई कॉमर्स अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे, कौन सा था? ई कॉमर्स अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे के रूप में बनाया गया था, जो इसे सूचना प्रौद्योगिकी विधेयक 1999 के रूप में फिर से तैयार किया गया था और मई 2000 में यह पारित किया गया था। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा 69 ए केंद्र सरकार को ऑनलाइन सामग्री को ब्लॉक करने और साइबर अपराधी को गिरफ्तार करने का अधिकार देती है। यह कानून भारत में साइबर अपराध और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के मुद्दों से निपटने के लिए भी प्राथमिक कानून है। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा 69 ए ने केंद्र सरकार को कई शक्तियां प्रदान की हैं। इस अधिनियम के सेक्शन को नीचे बताया गया है। पहले नंबर पर पॉइंट आता है कि सोशल मीडिया और किसी अन्य वेबसाइट पर आपत्तिजनक सामग्री को हटाने के लिए दिशा निर्देश जारी करना। गृह मंत्रालय ने 20 दिसंबर 2018 को एक आदेश जारी किया था, जिसमें कुल 10 केंद्रीय एजेंसियों को यह अधिकार दिया गया था कि वे किसी भी कंप्यूटर में एकत्रित सामग्री को मॉनिटर करें, प्रसारित होने से रोकें और ज़रूरी होने पर उन्हें डिकोड भी करें।
भारत की संप्रभुता और अखंडता, राज्य की सुरक्षा, भारत की रक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों को सुनिश्चित करने के लिए ऑनलाइन सामग्री को ब्लॉक कर दें या इन सबको नुकसान पहुंचाने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार कर लें, यह इस अधिनियम में कहा गया है। सेकंड नंबर का पॉइंट आता है, जिन वेबसाइट को जनता के लिए ब्लॉक किया जाएगा उन्हें पूरी प्रक्रिया और नियमों के तहत ही ब्लॉक किया जाएगा और अन्य सुरक्षा उपायों का भी ध्यान रखा जाएगा। थर्ड आता है, जारी किए गए दिशा निर्देश उपधारा वन का अनुपालन करने में विफल रहने वाले संबंधित अधिकारियों को, जो भी इसकी जांच करेगा या जो भी इसकी पूरी प्रक्रिया करेगा उसमें विफल रहने वाले संबंधित अधिकारियों को सात साल तक की कैद की सज़ा हो सकती है। इसके साथ ही उन्हें जुर्माना भी देना होगा। यह इसकी प्रमुख बात है। कुछ राजनीतिक दलों ने निजता के मौलिक अधिकार के उल्लंघन के आधार पर इस एक्ट को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती भी दी थी, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने 2015 में दिए गए निर्णय में आरोप को खारिज भी कर दिया था। सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र से कहा कि केंद्र एक इंटरनेट साइट को ब्लॉक करने के निर्देश राष्ट्रीय सुरक्षा इत्यादि से संबंधित मामलों में जारी करने के लिए अपनी शक्ति का प्रयोग कर सकता है। साथ ही न्यायालय ने यह भी कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा व्यक्तिगत निजता से ऊपर है, इसलिए हम ऐसे फैसले को ले सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम अठारह सौ पचासी, कौन सा अठारह सौ पचासी, केंद्र सरकार को फ़ोन टैप करने की अनुमति देता है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ छियानवे में एक फैसला दिया था और कहा था कि सरकार केवल सार्वजनिक आपातकाल के मामले में ही फ़ोन टैप कर सकती है, लेकिन IT act के Section 69A के मामले में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। इसी से जुड़ा कुछ समय पहले का एक उदाहरण था, वित्त मंत्री रहते हुए प्रणब मुखर्जी के फ़ोन टैप कराने का भी मामला उठा था, जिस पर काफ़ी विवाद हुआ। प्रणब मामले की उंगली भी तत्कालीन गृह मंत्री पी चिदम्बरम पर उठी थी। सच में देखा जाए तो डेटा पर निगरानी का आइडिया तो केंद्र सरकार का ही था। अब जब सरकार ने उसी फैसले को आगे बढ़ाने का काम कर रही है तो आखिर कांग्रेस हाय तौबा क्यों मचा रही है? खैर, मुद्दे की बात तो यह है कि डेटा की निगरानी में राजनीति नहीं होना चाहिए। अब हम चर्चा करते हैं इस अधिनियम के क्या उद्देश्य हैं। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 डेटा के एक इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज और संचार या इलेक्ट्रॉनिक वाणिज्य लेन देन के लिए अन्य इलेक्ट्रॉनिक साधनों के माध्यम से किए गए लेन देन को कानूनी मान्यता प्रदान करता है। इसमें सरकारी एजेंसियों के साथ इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग की सुविधा के लिए संचार और सूचना भंडारण के लिए एक पेपर आधारित पद्धति के विकल्प का उपयोग भी शामिल है। इसके अलावा इस अधिनियम ने भारतीय दंड संहिता 1860, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, बैंकर्स पुस्तकें साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे, आपको तीनों जितने भी हैं अधिनियम उनको याद रखना है, और भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 में संशोधन किया है। दूसरे शब्दों में यह कहें कि यह अधिनियम इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्डों जैसे डेटा रिकॉर्ड, चित्र, ध्वनि आदि, जो इलेक्ट्रॉनिक या माइक्रोफिल्म या कंप्यूटर जनित माइक्रोफिशेस जिन्हें फ्लैट शीट कहा जाता है के रूप में स्टोर किए गए या प्राप्त किए गए हों या भेजे गए हों, को कानूनी मान्यता प्रदान करता है। इस प्रकार यह केवल कागजी दस्तावेजों को मान्यता देने की कानूनी परंपरा से हटने का एक उल्लेखनीय चरण भी है।
हाल ही में भारत सरकार ने सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा 69 के प्रावधानों का हवाला देते हुए कुल उनसठ चीनी ऐप्स, जिनमें tiktok, यूसी ब्राउज़र, वीचैट जैसे कई महत्वपूर्ण ऐप शामिल हैं, उन पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसके साथ ही केंद्र ने पाया कि ये ऐप भारत के लोगों का गोपनीय डाटा एकत्रित भी कर रहे हैं, जिससे देश के डाटा के चोरी होने का भी खतरा है। तो अतः यह बात स्पष्ट है कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा 69 ए देश में साइबर अपराध को रोकने के साथ साथ देश की महत्वपूर्ण जानकारी का विदेशी शक्तियों द्वारा दुरुपयोग रोकने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कार्य एवं दिशा में उठाया गया कदम है। तो यह थी पूरी चर्चा सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के बारे में एवं उसकी धारा 69 ए के प्रावधान एवं उसके उद्देश्यों के बारे में। उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 क्या है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।